नमस्कार दोस्तों, मैं श्रीवंत राय, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Sanjeevan and Company. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा mosquito net आपके विंडो के लिए सबसे अच्छा है। इसे समझने के लिए पहले हमें समझना होगा कि कितने टाइप के mosquito net आज मार्केट में अवेलेबल है। तो इसका जवाब है चार। आज मार्केट में चार टाइप के mosquito nets इजीली अवेलेबल हैं, जिसमें से पहला है Fibre Mosquito Net, दूसरा है माइल्ड स्टील mosquito net, तीसरा है aluminium mosquito net और चौथा है स्टेनलेस स्टील mosquito net. इन चारों टाइप के mosquito nets को हम अपनी विंडोज़ बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सवाल यह है कि हमें इनमें से कौन सा mosquito net अपनी विंडो बनाने के लिए यूज़ करना चाहिए। तो मैं आपको बताऊंगा कि इन चारों mosquito net में से आपको कौन सा mosquito net यूज़ करना चाहिए किस सिचुएशन में। तो पहले हम बात करते हैं Fibre Mosquito Net की। तो जो Fibre Mosquito Net है वो आपको तब यूज़ करना चाहिए जबकि आपकी ज़रूरत जो है वो टेम्पररी हो, मतलब आपको टेम्परेरीली आपको कोई एरिया को कवर करना हो तो उस सिचुएशन में आपको Fibre Mosquito Net का इस्तेमाल करना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप रेंट के घर में रह रहे हैं तो वहाँ पर आप कोई परमानेंट काम खुद नहीं कराएंगे, और अगर आपकी ज़रूरत है कि वहाँ पर आपको mosquito net लगाना है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं कि आप फाइबर की mosquito net को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो इसकी कॉस्टिंग है वो काफ़ी कम है, तो आपको काफ़ी सस्ते में आपका जो रिक्वायरमेंट है mosquito net का वो पूरा हो जाएगा। लेकिन सस्ती चीज़ का अपना अलग नुकसान होता है। अब Fibre Mesh का जो नुकसान है वो ये है कि ये बहुत ही कमज़ोर होती है, ये बहुत ही आसानी से फट जाती है, और अगर आपके घर के पास में चूहे की प्रॉब्लम है तब आप उसे नहीं लगा सकते क्योंकि चूहे उसे बहुत ही आसानी से काट देते हैं। तो अब बात करते हैं माइल्ड स्टील Mosquito Mesh की। तो जो माइल्ड स्टील Mosquito Mesh है इसको भी आप टेम्परेरी यूज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसकी भी जो कॉस्ट है वो काफ़ी कम होती है। बस डिफरेंस इसमें और Fibre Mesh में ये है कि ये ज़्यादा ड्यूरेबल होता है और Fibre Mesh से थोड़ा महंगा होता है। अब इसे कहाँ यूज़ करना चाहिए, तो मोस्टली इसे अगर कोई आप जैसे इंडस्ट्रियल यूज़ है या कोई रफ एंड टफ यूज़ है जहाँ पे टेम्परेरीली आपको Mosquito Mesh का सोल्यूशन चाहिए तो वहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये इजीली फटेगा नहीं, आ, ये इसका फ़ायदा है। दूसरा इसमें जो नुकसान है वो ये है कि ये इजीली रस्ट हो जाता है, और जब ये एक बार रस्ट हो जाता है तो इसका जो पर्पस है वो डिफीट हो जाता है, यानी कि आप इसे यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उसमें बड़े-बड़े होल हो जाते हैं। तो अभी तक हमने जो जाना वो दो ऑप्शन थे, एक था Fibre Mesh, दूसरा था माइल्ड Steel Mesh, दोनों ही टेम्परेरी सोल्यूशन थे। अब हम परमानेंट सोल्यूशन के बारे में बात करते हैं, यानी कि ऐसी मैश, ऐसी mosquito net जिसे लगाकर आपको परमानेंट सोल्यूशन मिल सकता है। तो पहला इसमें जो परमानेंट सोल्यूशन में जो पहला मैश है वो है Aluminium Mesh. Aluminium Mesh एक ऐसा सोल्यूशन है जिसमें आपको कॉस्ट भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, यानी कि बहुत ही मीडियम रेंज की कॉस्ट मिल जाती है।
दूसरा इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि ये मजबूत भी है और काफ़ी ड्यूरेबल है और इसमें किसी भी तरह का रस्ट नहीं लगता। तो इसके लिए ये एमएस और Fibre Mesh से बहुत गुना बेटर मैश है। अगर आप Aluminium Mesh लगा देते हैं तो जल्दी आपको Aluminium Mesh में रिपेयर नहीं आएगा, यानी कि वो जल्दी फटेगी नहीं, वो काफ़ी टाइम तक चलेगी। अब अगर सबसे मजबूत और सबसे ड्यूरेबल मैश अगर चाहिए तो स्टेनलेस Steel Mesh का कोई कंपटीशन नहीं है। लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी होगी, जब भी आप स्टेनलेस Steel Mesh खरीदने जाएं तो ये ध्यान दें कि जो मैश है वो S S three zero four grade या उससे ऊपर का हो, क्योंकि जो थ्री ज़ीरो फोर ग्रेड या उसके ऊपर के ग्रेड के जो स्टील होते हैं उसके अंदर रस्टिंग नहीं होती और वो अपने आप में काफ़ी मजबूत होते हैं। तो अगर आपने स्टेनलेस Steel Mesh लगा दी थ्री ज़ीरो फोर या उसके ऊपर के ग्रेड की, तो जो आपका mosquito net है वो काफ़ी ड्यूरेबल हो जाएगा, आपको जल्दी रिपेयर नहीं आएगा और काफ़ी टाइम तक आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप परमानेंट सोल्यूशन देख रहे हैं तो Aluminium Mesh या फिर स्टेनलेस Steel Mesh आपको यूज़ करनी चाहिए। अब मैंने आपको चारों मैश के बारे में बता दिया, तो आप अपनी ज़रूरत अनुसार इनमें से कोई भी मैश सिलेक्ट कर सकते हैं और अपने घर पर लगवा सकते हैं। अगर मैं आपको अपनी चॉइस बताऊं तो मुझे Aluminium Mesh ज़्यादा पसंद है क्योंकि उसकी कॉस्ट मिड रेंज है, ना कि ना ही वो बहुत ज़्यादा महंगा है ना ही वो बहुत सस्ता है, बट सस्ता नहीं होने के बावजूद वो काफ़ी मजबूत है, इसलिए मैं Aluminium Mesh को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। लेकिन अगर बजट कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपको स्टेनलेस Steel Mesh की तरफ ही जाना चाहिए। और अगर आपको बजट कम रखना है और उसमें आपका काम चल जाए तो Aluminium Mesh जो है वो हमेशा सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। उम्मीद करता हूँ कि अब आपको Mosquito Mesh के बारे में काफ़ी जानकारी हो गई होगी और अब अगर आप मार्केट में मैश खरीदने जा रहे होंगे तो आपको पूरी नॉलेज होगी कि आप किस तरह का मैश अपनी ज़रूरत अनुसार लेंगे। तो अगर आपको लगता है कि ये वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिली है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर इससे जुड़ी कोई आपकी क्वेरी है या कोई आपके क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको आंसर कर दूंगा। धन्यवाद।